तो लाश्ट पाट में हमने देखा था कि हौचेन उन सभी को बताए था कि मैं मून प्रिंसस के पास में जाने वाला हूँ ताकि मैं उसे मदद ले सकूँ अगले सिन में हमें हौसियान को दिखाया जाता है जो कि वहाँ से निकल चुका होता है और इसके बाद हूँ अपने पास से स्केट बोर्ड को निकालता है और वह उस पर राइड करते हुए आगे की तरफ जाने लगता है वह यह में हौसियान को दिखाया जाता है जो कि हम यहां पढाए हैं तब से हमारे साथ में काफी जादा गला थोड़ा है और इसके बाद वों बताता है कि जब हम यहां पढायाए है तब हम पर ड biggest कर दिया था शाथी जब हम हुलिंग उफा के अंदर गये थे तब धि डिमोंस हम पर अटेक कर दिया था जिसकी वज़ा से कार ने अपने तिन इंद्रियों को खो दिया है और इसके बाद हो कहता है कि हमें वहाँ पर एक बहुत ही खतरनाक चीज मिली जो की काफी जादा पौर्फूल है और उसने अपने पावर का यूज करके मेरे पावर को भी काफी दबढ़ा दिया और इसके बाद हो काफी तेजी के साथ में आगे बढ़ने लगता है अगले सिन में हमें हाउचेन को दिखाया जाता है जो की एक जगा परूग जाता है और इसके बाद हो अपने स्केट बोट को अंदर रख लेता है और इसके बाद हो पाहर के चोट के पा पर आमें क्रिस्टल को दिखाया जाता है जो कि इसकी वज़ासे एक्टिवेट हो जाता है और इसके बादू अपने पावर का यूज करके हाउसियान पर ग्रेव्टी प्रेसर डालना स्टार्ट कर देता है वह यह में हाउसियान को दिखाया जाता है जो कि अपने पावर का य जाता है अब हाउसियानी जगह को देखकर काफी ज़्यादा हेरान हो जाता है तबी हाउसियान को नीचे काफी ज़्यादा लाइट दिखाई देती है जो देखकर हाउसियान काफी ज़्यादा हेरान हो जाता है और इसके बाद हो काफी तेजी के साथ में उदर जाने लगता ह जो देखकर वो काफी ज़्यादा हेरान हो जाता है और इसके बाद वो कहने लगता है कि ये तो मून के काफी ज़्यादा पास में है और वहाँ पर काफी ज़्यादा ठंडी होती है हाउसियान आगे बढ़ने लगता है तो अभी वहाँ पर मौझूद दो गाड हाउसियान को रोग देते हैं और इसके बाद वो उसे कहते हैं कि अभी के टाइम में यहां से कोई भी करवा नहीं जाने वाली है तो तुमको वापस जले जाना चाहिए हाउसियान उनसे कहता है कि मुझे प्रिंसेस से मिलना है जो सुनकर वो दोनों काफी जादा गुसा हो जाते हैं और इस के बाद वो होसियान से कहते हैं कि तुमारी हिमत कैसे हुई इस बात को कहने की और इसके बाद वो कहते हैं कि क्या तुमने अपने पोस्ट को देखा है तुम इतने जादा नीचे पोस्ट पर हो पर फिर भी तुम प्रिंसेस से मिलना चाहते हो और इसके बाद वो होसियान प पर काफी जाद अगुसा करने लएते हैं। और वह आउसियान पर अटेक करने के लिए डेडियों जाते हैं। तब वहा पर एक लेडी की अवा जाती है जो कि उन दोनों को रूख जाने को बोलती है। जो सुनकर वो दोनों रुख जाते हैं और इसके बादू अपने पीछे की दरफ देखते हैं जहाँ पड़ में एक लेडी को दिखाये जाता है। जो सुनकर वो दोनों काफी जाते हैं और वो काफी जाते हैं और इसके बादू उनके सामने जुक कर माफी माँगना श्टार्ट कर देते हैं। लेने से मना करता है। वो लेडी हाउसियान को यहाँ से चले जाने को बोलती होड कहती है कि अभी के टाइम में प्रिंसस काफी जादा बीजी है तो वो तुमसे नहीं मिल सकती है। और वो बताती है कि अभी के टाइम में यहाँ से कोई भी करवा नहीं जाने वाली है। तो तुमको यहाँ से चले जाना चाहिए। पर हमें हाउसियान को दिखाये जाता है जो कि इस बात को सुनकर काफी जादा है रानू जाता है और इसके बाद वो लेडी से कहता है कि मुझे प्रिंसस से मिल ला ही है क्योंकि मुझे उससे काफी जादा जडूरी काम है। इस पर वो लेडी कहती है कि अभी के टाइम में तुमसे नहीं मिल सकती है हाउसियान उसको एक बार ट्राइ करने को बोलता है और जाकर प्रिंसेस को इसके बारे में बताने को बोलता है जिस पर वो लेडी मान जाती है और इसके बादू वहाँ से चली जाती है आगले सीन में हमें प्रिंसेस को दिखाया जाता है जो कि अपने थोरोन पर बैटी होती है वह यह में उसके सामने कुछ बंदों को दिखाया जाता है जो कि वहाँ पर कुछ कर रहे होते हैं और हमें यहाँ पर पता चलता है कि प्रिंसेस अपने लोसेस के बारे में पता लगा रही होती है कि आखिर उनको कितना लोसेश हुआ है वह यह मैं उन सब्सके बंदो को दिखाया जाता है जो कि उसके बातुओं पर्र्सस को बताती है कि यहाँ पर एक परसन आया हुआ है जिसके पास में आपका टोकन है जो सुनकर प्रिंसेस काफी जादा हेरान हो जाती है और इसके बादो जाकर उसको यहाँ पर बुला कर लाने को बोलती है जो सुनकर वो लेडी वहाँ से चली जाती है तब ही प्रिंसेस उसको रोकती है और इ इसके बाद आ कहती है कि ठीक है मैं उसको लेकर वहाँ पड़ा जाओंगी अगले सिन में हमें उस लेड़ी को दिखाये जाता है जक्ति आए वह belly होती है वह आई हमें वहाँ पर कुछ लड़कियों को दिखाये जाता है जो कि हाउसियान के ब्यूटी को देखकर काफी जादा है रान हो जाती है और इसके बादुआ कहने लगती है कि इसी की वज़ासे प्रिंसेज ने अभी तक दूसरे प्रिंस को हा नहीं किया है सच में लर्का काफी जादा सुन्दर है और ये प्रिंसेज के लायक है अगले सीन में हमें उस लेडी को दिखाये जाता है जो कि हाउसियान को आगे जाने को बोलती है जो सुनकर हाउसियान वहाँ पर मौझूदे गेट के अंदर एंटर कर जाता है हाउसियान अपने सामने के नजारे को देखकर काफी जादा है रानो जाता है क्योंकि यह नजारा काफी जादा आच्छा होता है चारो तरफ फुलवारी होती है और यहाँ पर काफी जादा आच्छा सुगंद आ रहा होता है ताभी वहाँ पर प्रिंसस की अबाज आती है और वह हुसियान से कहती है कि मुझे उमीद नहीं थी कि तुम इतनी जल्दी मुझे मिलने के लिए आ जाओगे जो सुनकर हाउसियान उस तरफ देखता है जहाँ पर वो देखता है कि प्रिंसेज नाराई होती है जिसकी वज़ासे वो काफी जादा हैरान हो जाता है और इसके बाद वो प्रिंसेज से कहता है कि मुझे अमीद नहीं थी कि तुम मुझे यहाँ पर बुलाओगी औ और इसके बादू अपने मुह को दूसरी तरफ घुमा लेता है। वैसे तो यहां पर काफी ज़्यादा बकवास होती है पर मैं इसको सोट में एक्स्प्लेन कर दूँगा। प्रिंसेज उसको उसकी तरफ देखने को बोलती है पड़ा में हाउसियान को दिखाया जाता है जो क उसके तरफ नहीं देखता है। प्रिंसेज उसे पूछती है कि आखिर तुमको यह जगा कैसा लगा। हाउसियान बताता है कि हाँ यह जगा काफी ज़्यादा सुन्दर है। प्रिंसेज बाहर जाती है और इसके बादू हाउसियान से कहती है कि तुम काफी ज़्यादा ठक चुके होगे तो तुम मेरे बगल में आकर बैठ सकते हो पर मैं हाउसियान को दिखाया जाता है जो कि उसको मना कर देता है जो सुनकर प्रिंसस काफी जादा गुसा हो जाती है और इसके बादू हाउसियान से कहती है कि आखिर तुमको काईड में क्या दिखाई देता है जो कि मुझे में नहीं है हाउसियान उसे कहता है कि मैं उससे प्यार करता हूँ जिसकी वजह से मैं तुम्हारे साथ में रिलेशन में नहीं आ सकता हूँ जिस पर प्रिंसेस काफी ज़्यादा है रहान हो जाती है और इसके बादों से कहती है कि तुम्हारे बातों पर कौन विश्व तुम्हें मेरे बातों पर विश्वास करना है तो करो या फिर ना करो प्रिंसस आखाओं के बातों की वजासे काफी जादा गुसा करने लगती है और इसके बादुए अगीज अगुन चैज करने लाथですね पड़ मैं एक हाइब्रीड हूँ जिसकी वज़ासे मेरा खुन लाल है और इसके बाद प्रिंसेस उसको बताती है कि जब मैं यहाँ प्रपैदा हुई थी तो मुझको सभी लोगों ने नकार दिया था यहाँ तक कि मेरे फादर ने भी मुझको नकार दिया था क्योंकि मैं तो कि यहाँ का अगला लिडर नहीं बन सकती हूँ जो सुनकर हाँसेँ काफी ज़्यादा है तो अभी मुन प्रिंसेज उसको बताती है कि इसलिए मैं आपको काफी ज़्यादा पॉर्टफुल बनाना क्याती हूँ ताकि मैं अपने पावर का यूज कर के यहाँ के गदी को हति और इसके बादू हाऊसियान को टेंसा लेने समना करती है और कहती है कि मैं तुम्हारी मदद करूँगी पर मैं चाहती हूँ कि टाइम आने पर तुम ही मड़ी मदद करो ताकि मैं यहां के गदी को हतिया सकूँ हाऊसियान उसे कहता है कि ठीक है मैं तुम्हारी मदद और उसके साथ में तुम जा सकते हो जिस पर हौसियान जुग जाता है और इसके बाद वह प्रिंसेस को थेंग्स बोलता है और वो दोनों अभी आपस में बात करी रहे होते हैं तबी वहाँ पर काफी ज़्यादा पौवर रिलीज होने लगती है जो देखकर हौसियान काफी ज ज्यादा परिशान होती है और इसके बाद वह हुसियान को जल्दी कुछ करने को बोलती है और उसको यहां से जाने को बोलती है जो सुनकर हुसियान हावो यू के साथ में कॉंट्रेक्ट बनाने की कोशिस करता है पर वह ऐसा नहीं कर पाता जिसकी वजासे वह काफी ज्यादा परिसान हो जाता है जिसकी वजह से वो मेरे यहां पर रहने से कोई परोबलम है और अगर तुम यहां पर रहोगे तो मेरे फादर इसकी वजह से काफी ज़्यादा घुसा हो जाएंगे और हो सकता है कि वो तुमको मार भी सकते हैं तो अभी वहाँ पर एक लेडिया जाती है और इसके बाद होगा पर प्रिंसेस को बताती है कि दिमन किंग यहाँ पढाने वाला है जिसकी वज़ासे आपको उसके सामने एक निर्ट पेस करना होगा जो सुनकर प्रिंसेस कहती है इसके बाद वह कहता है कि मैं एक लेडी नहीं बनने वाला हूं और यह एपिसोड यहीं पर खतम हो जाता है तो गाइस यह एक्स्प्लानेशन थोड़ा साइधर उदर होगा तो आप लोग मैनेज कर लेना तो चलिए मिलते अगले एपिसोड में